नमस्कार दोस्तों आज मैं एक नए वीडियो लेकाए हूं जो कि अपार्टमेंट से रिलेटेड है अपार्टमेंट या अपना घर में जो है वह इस तरह का एक मस्किटों के लिए नेट स्लाइडर होता है जिससे कि हवा तो आ जाती है लेकिन केरे पकोड़े मच्छार यह साइडिंग पर रहता है और देज़े देरे समय के हिसाब से क्या होता है कि यह हाड हो जाता है ठीक है ना काफी धूल मिट्टी स्क ट्रैक में आ जाते हैं जिससे कि हवाड़नेस डेवल अब हो जाता है तो आज मैं दिखाँगा कि इसको किस तरह से मैंटें किया जाए और ह किया जाए ठीक है अभी काफी हाड हो चुका है देखिए भी बीच में फस भी रहा है कि अना काफी हाडने से इसमें काफी ताकत लगाना पड़ रहा है चलिए अब हम इसको कैसे साफ करना है उसको देखते हैं कि चलिए तो यहां यह देखिए यह इसका ट्रैक है यह ट्रैक है इसका ट्रैक है यह ट्रैक है इस ट्रैक में पहले हम सफाई करेंगे इसमें जो भी मिट्टी है धूल है इसको हम पहले बाहर करेंगे ठीक है तो इसके लिए सबसे पहले एक तुद्वरस लेंगे तुद्वर ब्रस हो या आप कोई ब्रस ले सकते हैं डाइंग ब्रस भी हो सकता है वो ठीक है तो इसको इससे इसकी मदद सिने पहले थोड़ा साफ कर लेंगे इस तरह से सुसाफ करेंगे बैठी भी जो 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 गंदगी बैठ गई है मैं कि बाहर वाला पॉर्शन है तो इसमें तुछ बात है कि उसना कुछ ड़स्ट एक्पूलेट होगा ही इस तरह से दिखिए काफी दिखिए इसके बाद आगे करेंगे अब हम इसको आगे के पॉर्शन को इधर हमने इसको स्लाइड कर दिया जिदर साफ कर चुके हैं अब आगे के पॉर्शन को जो है साफ करते हैं इसी तरह से जितना कर सकते हैं कर लिया जाए कि अब चुटा चुटा मेंटेनेंस टिफ है यह बहुत ही पाइदे मंद है और मुझे लगता है कि सभी को इससे आज नकल गुजरनाई हिसके लिए हम बाहर से किसी को बुलाएंगे थो है विली चार्ज कर कर देगा ऐस के ठीके भूरस की हालात हो गया आप इसी थे कैसने बरस थाइं को बात में तो अब हम क्या करेंगे नेक्स टेप हमारा क्या है मैं बताता हूं तो इसके लिए ये एक एर ब्लोवर आता है ठीक है मर्केट में इसको भी आप घर में हम ऐसा रख सकते हैं कभी भी डेस्ट वर्स्ट को उड़ाना हो है ना तो कर सकते हैं तो इसके लिए ये एर ब्लोवर का इस्तमाल से लिए करते हैं इससे हम सारे धूल को ट्रैक से हमें हटाने में इससे काफी मदद मिलेगी एर ब्लोइंग के तुरू यह अंदर है ट्रैक अंदर ट्रैक है तो आप गीला कपड़ा लेके है ना गीला कपड़ा करके और उसमें ड कि टेकनिकल एकप्मेंट है तो यह है एर ब्लोईंग का हूता है यह आपने देखा होगा घर में वी काफ़ी हेल्फुल रहता है नेटव速 को साफ करने में एक बार एर ब्लोगर देजुत सबसांट हो जाता है वैकिम क्लिणर में भी फंसन्व तो इससे हम इसको ब्लोईंग कर कि देखिए अब हम इसको करते हैं होट टाइट है इसको करके दिखाते हैं क्लोज भीव में देखिए यह ब्लोवर गया अब देखिए नजदिक से देखिए जितना निकल सकता था सब उड़ चुका है ट्रेक से बहार आगे यह आसान तरीका धूल को एक रहाएं का चलिए अब स्टेब डिसाइड करते हैं नेक्स्टेप है हमारा इसको ग्रीजिंग करने का यह मैंने खरीदा है भी पोश कंपनी का है ठीक आव पढ़िया ग्रीज है लीथियम बेस्ट ग्रीज है यह ठीकत तो इसको यूज करेंगे हम और इसका बाइंग लिंक यस बाइन्लिक आपको मिल जाएगा तो डिरेक्टली आप लिंक के थ्रू जाके खरीच सकते हैं तो चलिए इसको मैं नया नया आया है भी अब आपन करता हूं कि आना यहां से इसका सील है सील को मैं इस तरह से तोड़ देता हूं सील को कि यह तोड़ गया ठीक है इसको मैं देता हूं और डब्बे को मैं अब ओपन करता हूं देखिए बहुत ही अराम से डब्बा ओपन हो चुका है इस डब्बे में लीड पर जो है काफी ग्रीज लगा हुआ है सबसे पहले इसी का इस्तमाल करते हैं यह हो गया तो इधर से आग दुबारा इसी ब्रस को लेना है और यह लीड है बस इसको इससे लगा लेना इस तरह से अब उसके ट्रैक में हम देखिए किस तरह से करते हैं मwhel कि रक्मे इस तरह से हम देना लेव्त राइट सेंटर लेफ्ट राइट है सेंटर एर लेफ्ट पॉर्शन यह राइट पॉर्शन मैं सेंटर दोनों साइट से होना चाहिए ट्रैक के और उपर भी लगना चैicing इस तरह से लगाते ज़ें में लिजिए मैं इससे क्या वगना ब्रसिंग से टी एकसेस ग्रीज नहीं लगेगा अंगलियों से लगाएंगे इसे लगाएंगे अंगलियों कटने कटर है तुली आ पर एक्षेस यहां पर एक्कुमिलेट होजाएंगे तो वो एक तरह से सई नहीं है वेश्टेज ऑफ ग्रीज भी होगा और डस्ट भी एक्रेक्ट करेगा है तो जितना जरूरत है ट्रैक पर ही लगे इसके लिए आप प्रूपर इस ब्रस का यूज करिएगा तुथ ब्रस है अराम से पुराने वाले को ब्रस को लिजेगा तुथ ब्रस क ब्रस के मदद से अंगली से लगाएंगे तो इस तरह का देखिए इस तरह इस तरह लगेगा यह डिस्पर्स कर देगा ब्रस इतर दर अब कर लेते हैं तरीका बहुत सिंपल है कि हमें इस ट्रैक को ग्रीजिंग करना है लेकिन उसका भी एक स्टेप बाइस टेप तरीका होत हम देखिए अब इस पर चल रहा है ना तो यह फ्री हो गया है बहुत आराम से जा रहा है ठीक है अब हम इसके सकेंड हाफ को भी ग्रीजिंग कर लेते हैं यह यह ऐसे करके लेफ्ट राइट टॉप पर तो लगेगा ही लेफ्ट और राइफ ब्रस को करते हुए निकलेंगे कि अना इस तरह से लेंगे और इस तरह से करेंगे अज़र से कर लेता है लास्ट पॉर्शन में इस तरफ से करें दूसरे हाथ से एक हाथ से उल्टा हो जाता है में तो भूत अच्छा ग्रीज इना यह दस्ट भी कम्स ट्रेट करता है लिथियम बेस्ट है वेहिकल्स बेरिंग्स इसके लिए होता है और इसको हम डोमेस्टिक के लिए भी यूज कर सकते हैं अच्छी क्वालिटी का ग्रीज है अभी दिकिए ब्रस भी स्मूथली स्पर चलने लगा है लेफ्ट राइट जब भी आपको लगे कि हमारा गेट जो है वो हाड हो गया है स्लाइडिंग हाड हो रहा है तो अब इसी तरह से हम क्या करेंगे अपने ग्लास विंड़ो वाले को भी उसको भी ग्रीजिंग कर लेंगे इसमें कुछ ज्यादा सफाई की तुरत नहीं है कि यह ट्रैक उपर रहता है यह अंदर रहता है इसलिए यहां पर एक्कुमिलेशन होता है और यहां पर नहीं होता है एर ब्लोईग हम करी चुके है लगे हाथ इसको भी करी दीजिए ट्रैक को भी कि आपका एक जो है वो कोई बात नहीं दर उदर लग भी जाए तो कोई टेंशन की बात नहीं है होता है इस तरह से इस तरह से कर दिजिए इस पर यह ट्रैक अंदर तक इसमें बाल बेरिंग टैप कर रहता है इसलिए इसके लिए बहुत बढ़िया हो जाएगा ग्रेज मिल जाएगा उसको अब मैं इसको देखिए स्लाइट करता हूं अब यह देखिए इतना स्मूथ्ली स्लाइट हो रहा है देखिए मोवेंटम फिरी हो गया देखिए मैं फूश करूंगा यह वहां तक चला जाएगा अब आगे वाले पॉर्शन पर आता है ग्लास विंडो का आधा बच्च्वाय हुआ है हमारा इसको कर लेते हैं है ना इस तरह से प्रस इस पर लगा देना इसमें तो उपर काई पॉर्शन है लेफ्ट राइट है भी नहीं वो डीप में था इसले लेफ्ट राइट करना पर ओडताता इस तरह से लगा दादीजिए र्यक्त है ऑवा अंदर में मिक्स हो जाएगा जया ज़िए डिखत करेंगे ना सबस्सक्राइब लोघ को पर நीटेय। जहां तक जा सकता है कि कर देता है मिंदर भी हो गया ठीक है coping के इस तरह से कर देना कि अब ऑप अर वरस को रख देते हैं अब एक बारश को इसको करते हैं रो एक कि यह भी देखिए देखिए एक फिंगर है ना कोई प्रेशर नहीं एक फिंगर से आप अभी देखिए थे सुबह कि शुरुआत में कितना टाइट था यह अब देखिए कि एक दम मखन हो चुका है हमारा स्लाइडर ग्लास लाइडर नेट स्लाइडर दोनों तो यह था हमारा वीडियो कि इस पर स्लाइडिंग दोर के मेंटेनेंस के लिए सारे मेरे वीडियो जोते हैं यह सेल्फ मेंटेनेंस पर आता है खुद कैसे करना है और नहीं तो फिर बहार से और जेव दोनों जो है वो खाली होने का चांस रहता है इस आपके पैसे बचेंगे और सारे मेट्रियल भी इससे आपका जाएगा उस पैसे मेट्रियल खरीद लीजिए आप एक बार और बार बार इसके मल करिए ठीक है तो हमें अपने से भी ट्राइक करना चाहिए चीजों को करने का कोई बहुत रॉकेट साइंस नहीं है एक तरीका है बस्ते बेस्टेप में बता देता हूं कि इस तरह से करिए नहीं तो आप ऐसे लाके ऐसे भी ग्रीजिंग करके निकल सकते हैं वह भी आएगा तो इसी वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अपने जानने वालों के बीच में शेयर करिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल नोटिफिकेशन आइकन भी दबा लेजिए ताकि आगे कोई भी वीडियो आएगा तो आपको तुरंट पता चल जाएगा नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगा न्यू वीडियो का जो भी है नोटिफाई हो जाएगा आपको और तो फिर मिलते हैं अगले किसी मेंटरेंस वीडियो में या तो मेंटरेंस वीडियो होगा या कोई टेकनिकल वीडियो होगा गैजट डेटेड तो चलिए फिर अब तक के लिए इजायत दीजिए थैंक्यू धन्यवाद आपनाइस्टे जैस्री राम